नमस्कार दोसों आप शभी का बहुत बहुत श्वागत हैं दोसों आपको बता दें कि 18 नौंबर के शुब दर्श बजे शे जिया दोसों यह शुमें से आपके जूनकाल में बगवान स्रीहरी विशनुजुके अश्रबाद से बहुत बड़ी चमतकार होने वाले हैं जिया दोसों रशल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह शुमें गुरुवार का दिन होगा यानि भगवान स्रीहरी विशनुजुके का दिन होगा और यह शुमें बगवान स्रीहरी विशनुजुके अश्रबाद से आपके जूनकाल में कुछ ऐसी बड़ी गटनाए हों और कुछ ऐसे ही अच्छे बदलाव होने वाले हैं जिने जानकर आपके होस उल्जाएंगे जिया दोस्तों आपको बता दे कि भगवान श्रीरी बिशनुजी शवी देव में शेय के शेय देव हैं जो अपने भक्तों की मनों कामनाएं बहुती शिगर पूरी करते हैं उनके ज पूराने वाला आपका शुमें बहुत है अच्छा रहने वाले हैं जादोस्तों यूंकर गणो की इस स्भिस्तिती और भगवान श्रीली बिशनुजी के असे दृष्ष जी, आपका श्रीली बिश्यमें बहुत देचा रहेगा ज्य Mensch अजूरु से लिएकर अंते तक आपको गरों के शाथ कौन सी सावदनियों को भी रखने होंगी किनी चित्रों में कारेकर निश्याप को लाब की प्रयाप्त होगी भगवान श्रीरी विश्णुजी के शिर्दावावस्य आपके वारेजियों में और घर के महल में क्या क्या शुदार होंगी कौन सी बड़ी श्रीरी विश्णुजी का सीधा सिर्वात प्राप करेगा तो दोसों जरुबर करेगा और अगर आप चैनल पर भी नए है तो दोसों चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले शाथी बेल आइकन को प्रेश करके और पर स्टेट कर ले तो आए दोसों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों यश्मे, आपका पर्वावभषाली तथा महत्मू लोग के बीच कुछ समय वहतित करना आपके आतमब तथा करेशंता में और दिक बहतरिण बृदधी करेगा दोस्तों आपकी परवशालिवाने भी दोसरों के उपर बहतरी नियश में छाप छोड़ने वाली है समाजिक चेतर में आपके शंपर का दायरा भी बढ़ेगा जिसे आपको आगे चलकर बहुत बहुत बहतरी लाप की प्राप्य होंगी इसको प्राप दोस्तों यश में अगर आपकी सावधानी को लगर बात करें तो दोस्तों यश में कभी-कभी ऐसा आपको परतिक हो सकता है कि भाग आपका शाफनी देरा है जिनकी वज़े से आपकी आत्मिश्वास में थोड़ा सा कमी भी आएगी प्रंदों दोस्तों मनल करें तो आपको महसूस होगा कि यह आपका शिर्फ वहम है दोस्तों यश में थोड़ा सा अगर लाप की बात करें तो थोड़ा सा लाप कम हो सकता है तो इनकी जिन्ता ना करें दोस्तों भईश में आपको बहुत अच्छा लाग मिलने वाले हैं आपके उत्तम व्यक्तिवत तता प्रभाव शालिवानी के प्रभाव से समाजिक और पारेवरिक छेत्र में आपका यसमे रुद्वा बढ़ने वाला है दोस्तों आपके कुछ महत्मुन लोगों से शंपर्क भई जश में घनिश्ट होंगे दोस्तों दसार इस्तेदारों के साथ मेली मिला आप से खुसी जश में आपको मैसुष होने वाली है निवे शमन्दी मामलों में ज्यादा पेशा ना लगाएं क्योंकि दोस्तों यश में नुक्षान के आशार बने हुए हैं इसको प्राम दोस्तों यश में आपके लिए उसे में होंगे आपके दिंजरा के लिए जिसे में होंगे दोस्तों येश में शुरुवात में ही बहुत अधिक शुगत परिणाम आपको मिलने वाला है दोस्तों येश में आपके सबी सोचे वे काम येश में सांतिपून तरीके शिन्यों पड़ जाएंगे तथा दोस्तों आपका विनमर शुभा लोगों में तारीब का भी कारण बनेगा दोस्तों अध्यात्मी के छेतर के प्रती भी आपका शुष में रुजहान और अधिक बढ़ेगा शादी दोस्तों प्रंदू कभी कभी लापरवाई के वज़शे आप बेठे बिठाई किसी मुश्यूबत में पढ़ सकते हैं आप पर कोई बदनामी या फिर आरोप भी लग सकता है इसलिए दोस्तों या शुमे बहुत ही समाईदारी शे काम लेना आपके लिए आवश्यू होगा दोस्तों घर के वरिष्ट वर्तियों के शलाप पर आप आवश्य अमल करें ये आपके लिए फैदेना शाबिद होंगे इस गुबरान दोस्तों या शुमे आपके लिए शुमे होंगे दोस्तों आपको बता दें कि बच्चों को भवश्य को लेकर जो समय होंगे कुछ उजनाएं बनेंगी तथा नियोवे शमन्दी कारियों में आपके दिलसजबी शुमे होने वाली है दोस्तों दिल के बज़ाई दिमाक्षे काम लें हिम्मत और शुमास के वल पर अशुम्भ ववकारवी शुमे समभव करना आपके लिए आशान होगा शाथि दोस्तों भावकता में आकर कोई भी निरले गलत होशकता है दोस्तों किसी नईदिकी रिस्तेतार्ग से मामली बात पर कहाशोली भी हो शकती है तो दोस्तों इनसे बचें शाथी कोई बाहरी विक्ति भी आपकी भावनों का यश्में गलत फैदा उठा शकता है यश्में अत्यदिक सचित रहने की आपको आफशकता होगी इसको प्राहन दोस्तों यश्में आपकी केरियर को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्में कामकाच का महल आपके पक्ष में रहेगा आर्थिक मामलों में और योशाय में किसी परकार का निवेश करना भईश को शुरुक्चित रखेगा प्रतु दोस्तों अधिनस्त कर्मशारी की गतिवधियों पर पेनी नजर रखना आपके लिए अत्य आउशो होगा क्योंको दोस्तों पीट पीज़े किजी परकार के नुक्षान होने की भी आशनका लग रही है तो दोस्तों शावधन भी आपको रहना चाहिए यह शमय इसको प्राहन दोस्तों यह शमय आपके केरेट के लिए जो समय होगे दोस्तों अपनी उर्जा, मार्केटिंज रमन्दी कारियों तथा पेमेंट आदी कलेक्ट करने में लगाएं आर्थिक दिरिश्ची चे उत्तम शमय बना हुआ है आपके लिए दोस्तों आपका रुकाव पेशा कापी हद तक वापस मिल जाएगा कि जो भी कारे में दिक्कत आने पर जो है घर के शदस्यों की आपको मदद लेना लाब दैग रहेगा ओपेश के भी अधिकतर काम सुचारी रूप से निपढ़ते जाएंगे इसको प्राहन दोस्तों ये शमय आपके केरेर के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि ये शमय वह उशाय में आर्थिक सेदी बहुत भी बहतरिन रहने वाली है दोस्तों आपके अपने कारी के प्रती पूरी एक गर्ता आपको नए उपलोर धियां भी ये शमय परदान करने वाली है परतर दोस्तों किसी भी कारी को शुरू करने से पहले उनके बारे में आपको पूरी तरह जानकरी ले लेना अती आउश हो होगा तो पिस का महाल भी एस्व में शानद basil स्वैंट रहेगा बस सब्में के जनकार कारी लना आपक लिए इस में आउस्षो होगा तो दोस्तों इन पर जरुड़ूर ध्यान दें तो लापरणवाई आपने कम गरते हैं यह आपके लिए नुक्षान दाइक होंगे इसको प्राहन दोस्तों यह आपके क्यारी शेटर के लिए जबना रहे हैं तो दोस्तों यह जो समय है आपके लिए उचित समय होगा आपको धेरे-धेरे तरक्की भी आच लोगी वो चादिकारियों का शयोग भी यह आपके उपर बना हुआ है इसको प्राहन दोस्तों आपको पता दें यह में अगर आपके लव लाइप को लेकर बात करें तो दोस्तों पती-पतिने के बीच अकारान एक कुछ मरम उठाव रह शकता है यह में बहुत ही समयदारी शेट शमनों को शुदारने की अवशकता होंगी दोस्तो बिवायोगर लोगों के लिए जल्दी ही बिवाशमनी कोई उचित रिस्ता यह में आशकता है इसको प्राहन दोस्तों यह में आपके लव लाइप के लिए समय होंगे दोस्तों आपको पता दें कि पती-पतने के बीच घर की किसी समस्या को लेकर बैचारिक मद्भेद भी रहेंगे प्रेम शमदों में और अधीक नहीं देखिया यह समय आने वाली है इसको प्राहन दोस्तों यह मैं आपके लिए समय होंगे परिवार तता और स्थाय दोनों में इस में आने वाली है तो दोस्तों इसको प्रादे दोस्तों ये श्में आपकी स्वास तेने सहत खोले कर बात करें तो दोस्तों अत्य धीक भाग दोड़ की वज़शी ठकान आपके सिर्फ पर हवी रह सकता है जिनसे दोस्तों सिर्फ की सिर्फदत की समस्याँ आपको हो शक्ती है तो थोड़ा शाज जो जिसे समस्या भी आपको रहाशक्ती है यह में अपना उचित ध्यान रखना आपके श्वास के लिए इसमें बहतर होगे इसको प्राद दोस्तों आपको बता दें यह भूख न लगने तथा आप जिसे शिकायद बिरहाशक्ती है दोस्तों देंजरिया को श्यूमित रखें हेल्थ क्रियेश में बहुत ही उत्तम शाब्द होंगे